रोड की समस्या को लेकर क्रमिक भू खड़ताल पर बैठे ग्रामीन लोग पिछोर ब्लॉक में आने वाले कुछ ग्राम के लोग क्रमिक भू खड़ताल पर बैठ के हैं ग्राम पिपरो, खड़ोए अमरपुर, मलवानी, आदी ग्राम के लोगों के द्वारा पकी सड़क की मांग को लेकर क्रमिक भूखड़ताल की जा रही है ग्रामिडों की मांग है कि जब तक शासर के द्वारा पिप्रो से मलवानी तक के लिए पक्की सड़क सुईक्रत नहीं होती है तब तक हम लगाताल प्रमिक भूखड़ताल पर रहेंगे लोगों ने कहा कि हमारे द्वारा पूर्व में अनेको बार सभी विभाग मंतरी आदी को रोड के संबन्द में आवेदन दिये गए हैं परंतो आज दिनांक तक हमारे आवेदनों पर किसी भी प्रकार की कारेवाही नहीं हुई है साथ ही हमारे आविदनों पर कारेवाही ना करते हुए आविदन रद्द की टोकरी में फेक दिया जाते हैं जिसके चलते हम मजबूरी में बस भूख हड़ताल करनी पड़ रही है साथ ही हमारी प्रशासन को चितावनी है कि अगर हमारी समस्या का समाधान शीकर ही नहीं किया गया तो आने वाले विदान सबाचनाफ का हमारे गाउं के द्वारा बहिशकार हिया जाएगा यहां बताना होगा कि कैबिनेट मंत्री श्रीमंत यशोदर राज सिंदिया के द्वारा शिप्पूरी विदान सबा के ग्राम पिपरो से बनियानी तक पक्की सड़क का निर्मान पूर्व में ही कराया जा चुका है देखें क्या कहा समयद सेवी डियेस चौहान ने खोड से आबिद बक्ष पत्रकार की रिपोर्ट हमारा उद्दिस यह है कि हमारे ग्राम ये पिपरो से और मलहवनी तक सौट में पक्की रोड बनना है आज तक किसी भी राजनिता ने किसी भी मंती मिनिस्टर ने किसी भी डल ने पक्की रोड नहीं बनाई है सौट में रोड बन जाएगी तो आम जनता के लिए जाने आने की काफी सहुलियत पड़ेगी क्योंकि मायापूर से जाते हैं तो बीच में एक नदी पढ़ती है उसका रप्टा पढ़ता है वहां से निकलने के लिए जनानी होने की संभाम न रहती है कभी कभी रोड पर पानी जादा रहता है इसलिए हमारे छेत्रगी ये खड़ोई पिप्रो बनियानी कंचनपूर और ये आदी गाओं में हम ये चाहते हैं कि यहां से जाने के लिए मलहावनी तक पकी रोड बनी जाए जिससे आबागमन सुलब हो सके तो हमारे छेत्रगी जनता सीक्र से सीक्र मलहावनी पर से पिछ चोर के लिए ग्यापन दिया था आविदन दिया था कि हमारी ये पिप्रो से और मलहावनी तक रोड बनाई जाए उन्होंने कोई सुनवाई नहीं की इसके बाद फिर हमने मानिये यसुद्र राजिसिंदिया एसपी कलेक्टर और सभी के लिए छेत्र के लोगों की मांग का मांग पत्र लेकर सभी जगा आविदन पोष्ट के माध्यम से भेजे हैं और आज तक हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई है इसलिए मजबूर होकर हमारी पूरी छेत्र की जंता ने यहां किर्मिक भूखरताल रखने का इरादा किया है और हम लोग यहां किर्मिक भूखरताल कर रहे हैं गिराम पिपरू में